हलो फ्रेंड्स बलकम टू मा यूटूब चैनल सो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने बाले हैं जो आपका SSC CPOSI का 3 अक्टूबर का 1st shift का एक्जाम हो गया दोस्तों 3 अक्टूबर 1st shift में पूछे गए सभी questions इस वीडियो में discuss करेंगे जो भी questions में आपको बताऊंगा वो 100% real होंगे तो वीडियो काफी important है आप लोगों के लिए तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को like or share जरूर करें और जो भी हमारे नए बच्चे हैं जिन बच्चों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल को subscribe को notification bell आउन करना न भूले तो चलिए वीडियो को start करते हैं पहला question पूछा गया था भूटिया नर्ते किस राज से समन्दित है भूटिया नर्ते जो है ना सिक्किम राज से समन्दित है भूटिया के बारे में कुछ मैटपूर्ट फैक्ट जान लेते हैं भूटिया प्रवोत्तर भारत के सिक्किम राज में रहने वाले सिक्किमी लोगों का एक समुदाय है भूटिया में नर्तिगीत और लोक कथाओं की समर्द परंपरा है next question देखे पोचा गया था my life book पुस्तक के लेका कौन है तो देखे my life book पुस्तक के लेका कहें Helen Keller तो Helen Keller आपका सही अंसर हो जाएगा the story of my life the story of my life अमेरिका की प्रसिति लेकिका Helen Keller 1903 द्वारा लेकित एक आत्म कता है यह आपको ध्यान रखना है यह जो आत्म कता है न Helen Keller ने 1903 में यह आत्म कता लिखी थी Helen Keller जो है यह अमेरिका की प्रसिति लेकिका है यह भी आपको ध्यान में रखना है कुछ बुक्स हैं और उनके लेकक हैं जान लेजिए यहां से एक कोशन्स तो आपसे हर हाल में पेपर में पूछा जाएगा पहली पुस्तक का नाम है My Country My Life लेखा कौन है इसके L.K. आडवानी ममताब इनर्जी की पुस्तक का नाम क्या है My Unforgettable ममताब इनर्जी की है रागव वहल रागव वहल की पुस्तक का नाम है रागव वहल सूपर पावर दमन सिंग की पुस्तक का नाम है इस्ट्रिकलिटली पर्षनल इस्ट्रिकलिटली पर्षनल ठीक है तो इस questions से आप लोगों को इतनी जानकारी प्राप्त हो जाती है next questions देखेगा Asiatic Society की इस्थापना किसने की थी Asiatic Society की जो इस्थापना है न सर विलियम जोन्स की दोड़ा की गई थी तो सर विलियम जोन्स आपका सही अंसर हो जाएगा सर विलियम जोन्स ने Asiatic Society की इस्थापना की उन्होंने 15 जिनवरी 1784 को Asiatic Society की इस्थापना की थी कब की थी 15 जिनवरी 1784 इस भी को बंगाल की Asiatic Society कोलकाता में इस्था यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है कहां परिस्तित है कोलकाता में Society के पुस्त काले में लगवग लगवग इसमें देखिए एक लाक सामान खंड है और इसके संस्क्रत खंड में 27,000 से अधिक पुस्तिके पांडू लिपियां सिक्के प्रिंट और नकासी हैं यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना रेटीक है अगला कोशन देखिए पूछा गया था भारतिय सम्मिधान की आठवी अनसूची यह किसे से संब्द देत है तो भारतिय सम्मिधान की आठवी अनसूची में भारत की सभी अधिकारिक तौर पर मानता प्राप्त यह सम्मिधान के अनुचेत 344 और 351 में पाई जाती है तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन प्रतिवी राज तृतिय किस वंच से समंदित था प्रतिवी राज तृतिय जो है ना यह चौहान वंच से समंदित थे अगर प्रतिवी राज तृतिय के चौहान वंच के राजा थे उन्होंने वर्दमान उत्तर पश्मी भारत में पारमपरिक चौहान शित्र शपाद लक्ष पर सासन किया था ठीक है और यह हिंदू समराट जो था प्रतिवी राज चौहान यह हिंदू समराट लाश्ट था आखरी है हिंदू का सासक लिए लड़ा गया था जिसमें प्रतिवी राज चौहान यह हिसमें देखिया प्रतिवी राज चौहान को परासकर मौम्मद गोरी ने विजय हांसिल की थी एक कोशन देखे पूछा गया था कि प्लासी का यूद कब हुआ था तो प्लासी का यूद 23 जून 1757 इस वी को लड़ा गया था प्लासी की लड़ाई सिराजु दौला और रोवर्ट कलाईग के नर्दक्त में ब्रटस सेना के बीच लड़ी गई थी ये जून 1757 में प्लासी बंगाल में लड़ा गया था प्लासी बंगाल में इस लड़ाई ने भारत में ब्रटस समराज की नीब रखी आप लोगों ने देखा होगा कि अक्सर बक्सर का भी युद पूछा जाता है तो बक्सर का युद कब लड़ा गया था अक्टूबर 1764 में बक्सर की लड़ाई लड़े थी ये भी आप याद कर लीजिए ने इस कोशन देखे पूछा गया था कि 42 समिधान संसोधन कब हुआ था तो 42 समिधान संसोधन 1976 में हुआ था सन 1906 का 44 संसोधन अधनियम भारतिय समिधान के सबसे महत्पून संसाधनों में से एक है इंद्रा गांदी के निटत्वाली भारतिय राष्ट के कांगरेस सरकार ने 1976 में इसे पारिद किया था ये भी फ्रेक्ट आपको ध्यान में रखना है इस अधनियम को लगो समिधान के रूम में भी जाना जाता है क्योंकि इसने भारतिय समिधान में भारी संख्या में संसोधन लाए है ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखे पूछा के तब भारत के समिधान का भाग तीन ये किसे से सम्बंदित है भारत के समिधान का भाग तीन मौलिक अधिकारों से समदित है वे अधिकारों का एक सम्मू है जिसे अतिक्रमण से बचाओ के लिए कुछ इस तरकी सुरुवात दी गही है यह आपको धान रखना ठीक है मौलिक अधिकार में यह बार्णित है अब कुछ आर्टिकल देख लेते हैं जैसे की इसमें पहला दिया गया है रंग को चेंज कर लेते हैं पहले हम समान्ता का अधिकार यह किस अनुच्छेद में है यह अनुच्छेद 14-18 के बीच में है सुतंतरता का अधिकार अनुच्छेद 19-22 में है सुसर के खिलाप अधिकार अनुच्छेत 23-24 के बीच में है, धर्म की सुतंतरता का अधिकार अनुच्छेत 25-28 के बीच में है, सांस्कृतिक और सैच्छिक अधिकार अनुच्छेत 29-30 के बीच में है, श्यवधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेत 32 में है, तो ये जो आ निम्लिकित में से कौम खरीब की फसल है तो खरीब की फसल के वारे में जान लीजी आप लोग खरीब फसलों को मानसून फसलों के रूब में भी जाना जाता क्योंकि उनकी मानसून के मौसम में खेती की जाती है ये फसलें बारिस के मौसम की शुरुआत में बोई जाती है शावल, मक्का, बाजरा, रागी, चारा, सोयावीन, मुंफली, कपास, आदिसवी, खरीब की फसले है तो आपको ये धान वे रखना है ठीक है अगला कोशन देखे पूझा गया था कि अजमेर की राजधानी किसने बनाया था अजमेर की राजधानी जो है ना अजयराजा ने बनाया था अजयराजा जो था अजयराजा चौहान बंस का महान सासक था उन्होंने अजमेर सायर की इस्थापना की जो मूल रूप से 1113 में अजय मेरू के नाम से जाना जाता है जैराज दोरा लेकित प्रत्वी राज विजय के अनुसार है उसने अपने उसने इसे अपनी राज की रासधानी बनाया उन्होंने अजमेर किले का निर्मान कराया उन्होंने सिरी अजय देव नाम से चान्दी के सिक्के भी शुरू की है तो यह सारे फैक्ट आप अच्छे से याद कर लिए अजय राज के बारे में अगला कोशन देखे पूछा गया था National Commission for Women Act 1990 यानि राष्टियम महिला आयोग अधनियम 1990 इसके बारन जान लिजिए राष्टियम महिला आयोग की शवधानिक निकाय के रूप में स्थापना महिलाओं के लिए शवधानिक और विदाई सुरच्छा पायों के सनिच्छा करने उपचारी विदाई उपायों के सिपारिस करने सिकायतों के निवारण को सुकुर बनाने और महिलाओं को प्रवावित करने वाले सभी नीती का तमामलों पर सरकार को सला देने के लिए राष्टियम महिला आयोग अधनियम अगला कोशन देखेगा अगला कोशन देखेगा अगला कोशन विच डांस अकडमी इस शारावाई यानि मडालेनी शारावाई किस नर्थ अकादमी से समन्दित है तो इनके बारें जान लेते हैं काफी सारी चीजे हैं मडालेनी शारावाई एक भारतिय सास्त्री नित्यांगना और कुरियोग्राफर थी उन्होंने प्रसिद्ध वैज्ञानिक विक्रम सारावाई से साधी की ध्यानपूर्वर देखेगा वीडियो को मरणालेनी सारा भाई पद्मसरी 1965 और पद्म भूशत 1992 की प्राप्त करता थी तो यह भी आपको ध्यान में रखना है उन्हें वर्स 1994 में नई दिल्ली में प्रतिष्टित संगीत नाटक अकादमी फेलो सिर्षेवी समानित किया गया था तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है देखें पीडियाप आपको गहाल टेली में मिल जाएगी आप टेलीगडाम चनल जो आन कर लीजिए पीडियाप आपको वह पर मिल जाएगी अगला question देखे पूछा गया था कि पहला Commonwealth Games कब हुआ था तो पहला Commonwealth Games जो है न 1930 कनाड़ा में हुआ था ठीक है पर्थम राष्ट मंडल खेल 1930 में Hamilton कनाड़ा में आयूजित किये गए थे ध्यान पूरों वीडियो को देखना आप लो भारत ने पहली बार 1934 में लंदन में आयूजित तूसरे राष्ट मंडल खेलों में भाग लिया था अब बात कर लेते हैं 21 राष्ट मंडल खेली तो 21 राष्ट मंडल खेली आउस्टेलिया और इंग्लाइन के बाद तीसरे स्थान पर था भारत ने 2010 में नई दिल्ली में उनिस्वे राष्ट मंडल खेलों की में जवानी की थी तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान बखना है लिखे जो 2022 की जो राष्ट मंडल खेल हुए थे यह कहां पर आयूजित किय में तो यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है ठीक है अग्ला कोशन देखेगा को क्ची पुडी नर्थ नर्थ तो कुछ पुड़ी नर्थ जो है ना अंधर परदेश संबन दित है आप कुछ सास्थे नर्थ और इस्थान और जान लेजिए कसकली किस राज से संन्दित है तो कफ कली केरल राज से समंदित है महिनी अश्टम किस राज से समंदित है भरत नाट्यम किस राज से समंदित है तो भरत नाट्यम तमिलनाटू से समंदित है कुछी पुरी मैंने अब लोगों को बता दिया है तो सस्त्रिया निर्थ जो है ना असम राच से समन्दित है, कथक जो है ना उत्तर प्रदेश से समन्दित है, ठीक है, नेक्स कोशन देखेगा, अगला कोशन देखे पूछा गया था, पंदरवी भासा शिंदी को शमिदान में कब जोड़ा गया, तो पंदरवी भासा शिंदी में जोड़ा गया था अगला कोशन देखे, पूछा गया था धुरूप सेनका समन्द किस वन से है धुरूप सेनका समन्द मैत्रक वन से है जयोतिवा फूले माराश्ट के एक भरतिये समाद सुधारक और लेखक थे वहरत में महिला सिछह के अगरनी थे जियोतिवा फूले द्वारा पुस्ता गुलांगरी लिखी गई थी जियोतिवा फूले ने 1873 में शत्यसोदक समाज की इस्थापना की थी 1873 में किसके द्वारा जियोतिवा फूले के द्वारा सत्य सोदक समाज ने भारत में जाती विवस्था के खिलाब लड़ाई लड़ी उनकी पत्नी सवित्रिवाई फूले भारत में महिला सिच्छा की अगरनी थी तो यह सार इफक्त आपको ध्यान रखने है ठीक है जियोतिवाई फूले और उनकी पत्नी ने 1851 में पूरे में पर्थम कन्या विदाले की स्थापना की थी नैस कोशन देखे पूछा ग्याता संपत्ति के अधिकार का उले किस अनुछेद में है संपत्ति के अधिकार का जो उले कहना अनुछेद 300A इमें है अगला कोशन देखे पूछा ग्याता कि पंडवानी लोक नत्यका समन्द किस राज़ से है तो पंडवानी लोक नत्यका समन्द उत्तरा खंड राज से है पंडवानी लोक गायन की एक सैली है जिसमें महा भारत की काहरियों का वड़न सामिल है इसमें देखें आंध्रप्रदेश, मद्रप्रदेश और उड़ीसा में लोक परिये है और लोक मंचे का यह मुखे रूप से 36 गण में प्रदर्शित किया जाता है अगला कोशन राष्टी आपात काल का उलेग किस अनुचेद में है तो राष्टी आपात काल का उदेश अनुचेद 352 में है इसका उलेग भारतिय सम्मिधान के अनुछेत 352 के अनुशार यदि भारत के राश्पती को लगता है कि भाहरी आक्रमण या ससत्र विद्रों के कालन भारत की सुरच्छा को खत्रा है तो राश्पती संकून भारत या उसके किसी भी भाग के समझ में इस आसे की गोश्णा जारी कर सकते हैं अगला कॉशन्स वर्स दो जार एक से दो जार जेर ग्यारा के विए तसकीय जन संक्या वरधी थी सकत्रा दस्मलब 64 परतिसत अगला कोशन देखे पूचा गया तांसेन किसके दरबारी थे तांसेन जो हना ये अकवर के दरबारी थे अकवर ने तांसेन को अपने दरबार में नम रतनों में से एक बनाया और उन्हें मिया की उपादे दी तांसेन उन्हें गौलियर के राजा विक्रमा जीत त्वरा दी गई उपादी थी अकबर ने तांसेन को कांता भरान वन विलास की उपादी दी विरीवा के राजा रामचंदर सिंग और अकबर के भी दरवारी कभी थे यह भी आपको द्यान रखना है अगला कोशन देखे पूछा गया था तीसरा गोल्में समयलन कब हुआ था तीसरा गोल्में समयलन 17 नुमंबर से 24 दिसंबर 1932 को हुआ था अगर हम बात करें दुतिय गोल्में समयलन की तो दुतिय गोल्में समयलन 7 सितंबर 1931 को शुरू हुआ था जिसमें कॉंगरेस ने भी भाग लिया था और एक दिसम्मर 1931 को समाप्त हुआ ये समयलन भी लंदन में हुआ था पर्थम गोल्मन समयलन कब हुआ था ये भी जान लेजिए बारा नॉम्मर 1930 से तेरा जमरी 1931 तक लंदन में आयुजित किया गया था अगला कोशन पंजाम में लोग सवा में कितने सांसद हैं तो पंजाम में लोग सवा के कुल 20 सांसद हैं ये आपको ध्यान में रखना है